स्वाती मालिवाल पिछले कुछ दिनों से पुरे न्यूस चैनलों में दिखाई दे रही है। लेकिन इस वीडियो में हम आपको स्वाती मालीवाल के जीवन से जुड़े कुछ ऐसे पुराने किस्से और इनके पुरे जीवनी के बारे में बताएंगे जो आपको जरूर आश्चर्य चकित करेंगी स्वाती मालीवाल एक सामाजिक कार्यकरता और राजनीतिजिय हैं. वर्तमान में दिल्ली का प्रतिनिधित्व करने वाली राज्य सभा में संसद सदस्य के रूप में कार्यरत हैं. स्वाती ने सामाजिक कार्यकरता अन्ना हजारे के नित्रित्व में 2011 के भारतिय भरष्टाचा विरोधी आंदोलन में भाग लिया और बाद में जुलाई 2015 से जनवरी 2024 तक दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्ष के रूप में कार्य किया। स्वाती मालीवाल का जन्म 15 अक्टूबर 1984 को गाजियाबाद उत्तर प्रदेश में हुआ था। इनके पिता भारतिय सशस्त्र बलके एक अधिकारी थे और इनके माता जी का नाम संगीता मालीवाल्थ। लेकिन बाद में इन्होंने बताया की अपने पिता के हाथों घरेलू दुर्व्यवहार का सामना करना पड़ा। जिसके कारण इनका बचपन परेशानी भरा रहा। स्वाती पढ़ने के लिए Amity International School गई और JCS Academy on of Technical Education से सूचना प्रोध्योगी की में सनातक की डिग्री प्राप्त की। भारतिय भ्रष्टाचार विरोधी आंदोलन के शुरुवाती समय के दौरान इनकी मुलाकात नवीन जैहिंद से हुई और 23 जनवरी 2012 को स्वाती माली वालने नवीन जैहिंद से शादी कर ली। इनकी मुलाकात 2011 में अन्ना हजारे के नेतरित्व वाले भारतिय भष्टाचार विरोधी आंदोलन के शुरुवाती दिनों के दौरान हुई थी। बता दे की नवीन जैहिंद एक पूर्व आम आदमी पार्टी के राजनेता है लेकिन इस जोडे ने 2020 में तलाक ले लिया। इनकी नेटवर्ट माइनताइनफो की रिपोर्ट के अनुसार जन्वरी 2024 में राज्यसभा चुनाव के लिए जमा किये गए अपने हलफ नामे में मालीवाल ने कुल 19,2519 रूपया की संपत्ति घोशित की। स्वाती मालीवाल ने अपनी पढ़ाई पुरी करने के बाद कई संगठन में शामिल हुई थी, जैसे की परिवर्तन नामक एक गैर सरकारी संगठन में शामिल हुई थी, जिसकी स्थापना अरविंद केजरीवाल और मनीश सिसौधिया सहित अन्य लोगों ने की थी। स्वाती को जुलाई 2015 में दिल्ली महिला आयोग के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया था। ये महिला आयोग का नेत्रित्व करने वाली सबसे कम उम्र की महिलाओं में से एक थी। इनके कार्यकाल के दौरान आयोग ने घरेलू हिंसा, बलातकार और महिलाओं के खिलाफ अन्य अपराधों के 1.7 लाग से अधिक मामलों को संभाला। इनके कैरियर के बारे में अगर आपको और जानना है, तो विकिपीडिया का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। इनसे जुड़े अपने सवालों को कॉमेंट में जरूर लिखें। और इनके बारे में अगर आपके पास कोई जानकारी है तो कॉमेंट में वो भी जरूर लिखें। चैनल पर नए है तो ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमें फॉलो करें और वीडियो को लाइक करके अपने लोगों को जरूर शेयर करें। यहां तक वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धिन्नेवाद